दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Lifeboat Engine के requirements के बारे में। तो जब भी हम लोग Function 3 का ओरल देने जाते हैं तो कई बार सर्वेयर्स जो हैं वो हम लोगों से पूछते हैं कि Lifeboat Engines का requirements क्या है। तो हम लोग सबसे पहले अब देखते हैं कि what is the requirements of the lifeboat engine, ये उनका सवाल रहता है। तो सबसे पहले हम लोगों को बोलना है कि जो लाइफ बोट है shall be powered by the compression ignition engine. अब कंप्रेशन इग्निशन इंजन क्या होता है, जो स्ट्रोक्स होते हैं और कैसे वो अंदर में एयर प्रेशर्स को हीट करता है और फिर फ्यूल को इंजेक्ट किया जाता है जिससे कि उसमें, आ, इंजन जो है स्टार्ट के स्टार्ट होता है। तो जो Lifeboat Engine का जो फर्स्ट requirements है कि कंप्रेशन इग्निशन इंजन होता है। सेकेंड पॉइंट बोलता है कि no engine shall be used if its fuel flash point is 43 degree Celsius और लेस, यानी कि 43 डिग्री सेल्सियस या उससे कम जिनका भी फ्लैश पॉइंट है वो फ्यूल को हम लोग इंजन के लिए यूज़ नहीं करते। मतलब अगर हम लोगों से सर्वे पूछे कि जो फ्यूल होता है, आ, Lifeboat Engines के लिए उसका फ्लैश पॉइंट क्या होना चाहिए, तो हम लोगों का आंसर ये होगा कि 43 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, ग्रेटर देन 43 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि ये requirements है एल एस ए कोड का कि अगर 43 डिग्री सेल्सियस या उससे कम हो जिसका भी फ्लैश पॉइंट है तो हम उसको यूज़ हम लोग नहीं करते। थर्ड पॉइंट बोलता है कि मैनुअल स्टार्टिंग सिस्टम होना चाहिए और power starting system with two independent rechargeable energy battery. तो अब इंजन को स्टार्ट करने का तरीका इन्होंने क्या बोला, फर्स्ट बोलता है कि मैनुअल स्टार्टिंग सिस्टम हो, नहीं तो वो जो बैटरी होते हैं या बैटरी से भी वो स्टार्ट कर सकते हैं हम लोग इंजन को। नेक्स्ट बोलता है engine should start minus fifteen degree Celsius within two minutes. तो अगर, अ, जो टेम्परेचर्स है अगर माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस भी है, अ, जो भी एम्बिएंट टेम्परेचर यहाँ पे लिया गया है, तो जब भी माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होता है तो विद इन टू मिनट्स जो इंजन जो है वो स्टार्ट होना चाहिए। तो जब भी पीएससी इंस्पेक्शन होता है तो उस समय भी इंजन्स को हम लोगों को स्टार्ट करके दिखाना होता है। तो नॉर्मली तो सर्वेयर ये सारे कंडीशन जानना चाहते हैं, तो हम लोग ये पॉइंट को भी नोट डाउन करेंगे कि माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस पे अगर एम्बिएंट टेम्परेचर्स है तो दो मिनट्स के अंदर में इंजन जो है स्टार्ट होना चाहिए। अब नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं, engine shall be capable of operating not less than five minutes after starting from cold. अब सपोज करते हैं कि जो आउटसाइड का रीजन है वो कोल्ड है, कोल्ड वेदर है, तो इंजन जो होता है उसकी कैप-, कैपेसिटी इतनी होती है कि वो मिनिमम फाइव मिनट्स के लिए, जब एक बार स्टार्ट हो गया इंजन तो मिनिमम फाइव मिनट के लिए वो रन करना चाहिए। ये उसका ऑपरेटिंग कैपेबिलिटी है, not less than five minutes. तो ये इंजन का कंडीशन होता है कि जब भी अगर कोल्ड वेदर में इंजन को स्टार्ट करते हैं तो not less than five minutes जो इंजन जो है वो ऑपरेशन ऑपरेट करना चाहिए।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं लाइफ बोट का स्पीड के बारे में कि आखिर जो इंजन स्टार्ट हुआ तो लाइफ बोट में वो स्पीड कितना रहता है। तो फर्स्ट पॉइंट है six knots when fully loaded and two knots when towing the largest life raft when fully loaded. तो अगर सपोज़ कीजिए कि हम लोग लाइफ बोट पे बैठे हुए हैं और फुली लोडेड का मतलब हो गया कि जो भी अपने 25 क्रू है तो सारे 25 क्रू है और जितने भी फूड प्रोविजंस जो भी इक्विपमेंट्स जो लाइफ बोट का requirements है वो सारे से वो फुली लोडेड है। तो उस केस में अगर इंजन्स को हम लोग स्टार्ट करते हैं तो जो स्पीड होगा इंजन का वो सिक्स नोट्स का होता है। अब बोलते हैं कि अब हम लोग जैसे कि लाइफ बोट पे हैं और हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग टो कर रहे हैं लार्जेस्ट लाइफ राफ्ट का, जो अपने वेसल्स का जो सबसे लार्जेस्ट लाइफ राफ्ट है, अगर उसको टो कर रहे हैं लाइफ बोट से तो जब लाइफ बोट का स्पीड जो होना चाहिए वो टू नोट्स होना चाहिए। और लाइफ बोट उस केस में क्या है कि फुली लोडेड होता है। और नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि life boat fuel at six knots for twenty four hours. तो अब फ्यूल का क्या requirements है, वो तो इंजन्स के बारे में उन्होंने बोला, तो इंजन्स के लिए फ्यूल चाहिए। और फ्यूल का ये requirements होता है कि सिक्स नोट्स पे क्या स्पीड से ट्वेंटी फोर आवर्स कम से कम इंजन रन करने के लिए सफिशिएंट फ्यूल होना चाहिए। सो, ये पॉइंट भी हमें याद रखना होगा कि four twenty four hour at a speed of six knots. Next बोलता है recharging life boat batteries voltage not exceeding fifty volts, five zero volt. तो ये बोल रहा है कि जो लाइफ बोट को जब हम लोग देखते हैं कि जो रिचार्ज करते हैं बैटरी को, तो वो जो पावर होता है, वो जो वोल्टेज होता है बैटरी का, वो not exceeding fifty volts. तो जहाँ से भी अगर रिचार्ज कर रहे हैं बैटरीज को तो वो पचास वोल्ट से ज़्यादा का उसका वोल्टेज नहीं होना चाहिए। अब हम लोग बात करने वाले हैं water resistant instruction for starting and operating engine near the engine control. तो जहाँ से अगर इंजन कंट्रोल है, मतलब इंजन जहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, जो मैनुअल स्टार्टिंग पॉइंट होता है, तो वहाँ पे क्या होता है कि एक इंस्ट्रक्शंस होते हैं जो कि how to start and operate the engine, ये लिखा रहता है। और वो जो होता है वाटर रेसिस्टेंट होता है, मतलब कि वो लेमिनेटेड होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट बोलते हैं कि engine operation does not interfere with the operation of radio life saving appliances use in the life boat. और ऐसा requirements है कि जो भी रेडियो लाइफ सेविंग अप्लायंसेस अगर हम लोग लाइफ बोट में यूज़ कर रहे हैं, चाहे साठ हो, ईपब हो, two A V H F, walkie talkie हो, तो उनके ऑपरेशन से, मतलब इंजन के ऑपरेशन से वो इंटरफेयर नहीं करने चाहिए किसी भी लाइफ सेविंग अप्लायंसेस का अगर यूज़ कर रहे तो। अब नेक्स्ट पॉइंट है engine is enclose by the fire retardant casing, protect engine from exposure to the weather and sea. तो जो इंजन जो होता है लाइफ बोट का, वो फायर रिटार्डेंट केसिंग से इनक्लोज होता है। अब फायर रिटार्डेंट से क्यों इनक्लोज होता है? ताकि वो प्रोटेक्ट करता है इंजन को from exposure to weather and sea.
नाउ नेक्स्ट पॉइंट है जो starter battery is enclose from the water tight enclosure. और जो बैटरी भी होते हैं जो अपने लाइफ बोट में लगे रहते हैं बैटरी, तो उनके लिए क्या है कि वो भी वाटर टाइट में इंक्लोजर्स, मतलब वो चारों तरफ से इंक्लोज होते हैं जो भी बैटरीज है, वाटर टाइट, वाटर टाइटनेस होता है जो भी बैटरी है।